हमारी मंदिर हमारी धर्वान है भारत देश में कई मंदिर ऐसे हैं जिनके बारे में हमें जानना चाहिए ठीक कैसे उस समय भी मावलस अर्किट्रिक्टर बन पाते थे स्वागत है आपका कता संगम में अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर दीजिए और बैल आइकन दबाना ना भूदिए तक आपको नोटिफिकेशन मिल सकी है आज हम आपको ले चलते हैं एक ऐसे मंदिर में जिसका आर्किटेक्टर देखते ही आप सोचने लगेंगे कि ये कैसे बनाया गया होगा क्योंकि आज की मौटरं टेक्लोजी में ऐसे किसी मंदिर को बनाने की कल्पना की चा सकती है ऐस हमारे पास ग्रीन से हैं रोबोї्टिक मशीन से ऐं ग्राइंडंडिंग भृलिंग और मिक्सिंग करने के लिए अध्री प्र उस तो समय इस मंदिर को कैसे बनाया गया होगा आई जांते हैं पर उससे पहले समझते हैं कि इस मंदिर की संदर्षना के बारे में और इस मंदिर का निर्मान कब और किस ने कराया था ब्रियादेश्वर मंदिर द्रवीडियन आर्किटेक्चर का एक बेग मिसाल उधारण है जो तजवूर तमिल नाडु वेस्तित है तो दोस्तो चलते हैं इस मंदिर की कुछ और तक्ति जानने यह मंदिर भगवान श्यव को समद्धित है और लगभग हजार साल पुराना है और इस मंदिर की हाइट 216 फीट है इस मंदिर को बनाने में एक लाग तीस हजार टन ग्रनाइट पत्थर का समद्ध किया गया था राजा राजा चोला फर्स्ट ने कराया था यह मंदिर जहां है वहां से 60 किलोमीटर रेडियस में ना तो कोई चट्टा ने है और ना तो कोई पहाट ऐसा माना जाता है कि लगभग 3000 हाथी लगेते मिलो दूर से पत्थर लाने यहां का आर्किटेक्चर इंटर लॉक या पजल टेकनिक पर बनाया गया है इंटर लॉक या पजल टेकनिक वही है जिसमें पत्थरों को खासतरह से इग दूसरी के ऊपर इस तरह से रखा जाता है कि वो लॉक हो जाए और किसी भी सीमेंट या अडेसिव इजिन की ज़रूरत ना पढ़ी दुनिया के बहुत सारे मॉनियुमेंट्स हैं जैसे लंडन का बिग मैन, लीजा का लीनिंग टार हर साथ कुछ डिग्री इंकलाइन हो रहे हैं पर भारत पर्ष में बना यह मंदिर समय को मात देता हुआ आज भी खड़ा है आईए आप समझते हैं इस मंदिर के गुंबत जोगी 81 टन भारी है और एक पत्थर से बना है उसे कैसे मंदिर के उपर रखा गया होगा लोकल गैड के नुसार मंदिर में गुंबत तक 6 किलोमेटर तक एक रैम तेयार किया गया था हाती, गोडो, बैल और मजदूरों ने मिलकर इस पत्थर को उपर तक पहुचाया यहां की एक और चीज आपको हैरान कर देगी वो है नंदी की प्रदिमा नंदी यहां पर 13 फ्यूट के हैं और एक ही पत्तर से तराशे गए है ऐसे कई मंदिरों की कहानी आप तक हम पहुचाते रहेंगे तब तक आप हमें बताए कि आप किसी ऐसे मंदिर के बारे में जानते हैं जो अकल पनियों हो प्लीज हमें कमेंट करके बताएए कथा संगम ऐसे महान अर्पिटेक्चर को नमन करता है मिलते हैं किसी और कहानी के साथ तब तक आपका बहुत बहुत धन्यवाद को नमस्षिवाए